समाजवादी पार्टी के राष्ट्रीय अध्यक्ष अखिलेश यादव ने आज अपने सहयोगी दलों के नेताओं के साथ बैठक की। Om Prakash Rajbhar भी उस बैठक में शामिल रहे। सर, आज तमाम दल के नेता वहां मौजूद थे, शिवपाल यादव मौजूद थे, आप थे, कृष्णा पटेल थी, केशव देव मौर्य थे। क्या कुछ मंथन हुआ है और मंथन से अमृत निकलने की संभावना है कुछ?
निकल गया कि अभी बाकी है? <laughs> सभी लोगों के सुझाव लिए गए और सुझाव लेकर के मंथन करके उसमें निकल गया। बता दिया गया कि जिसका जहां प्रभाव है वो अपने अपने इलाके में जाए। जातिवार जनगणना की सरकार बना के हम जातिवार जनगणना कराएंगे। हम 300 यूनिट बिजली फ्री देंगे, गरीबों का इलाज फ्री करेंगे, एक समान अनिवार्य और फ्री शिक्षा लागू करेंगे, सामाजिक न्याय समिति की रिपोर्ट लागू करेंगे, जो किसान अन्ना पशु से परेशान है उससे निजात दिलाने का काम करेंगे। ये प्रचार प्रसार करिए और चरणबद्ध दो फेज का चुनाव की सूची कल शाम को जारी हो जाएगी।
सूची तो जारी हो जाएगी, लेकिन सीटों का अभी बंटवारा हुआ कि नहीं? कुछ आप लोगों के खाते में कितनी कितनी सीटें दी गई हैं, इस पे कोई बात हुई है कि खाली चुनाव के वक्त का इंतजार किया जा रहा है?
चुनाव के वक्त का इंतजार नहीं है, हम लोग सब तैयार हैं चुनाव के लिए। हम लोग तो आ, लगभग चार महीने से इंतजार कर रहे थे कि जल्दी तारीख आवे, तारीख तो आ गई है और 403 सीटों पर हम लोग चुनाव की मजबूती से लड़ने के लिए मोर्चा एकदम कमर कस लिया है।
शिवपाल यादव जी से आपकी बात हुई, क्या कुछ कहा शिवपाल जी ने वहां पे? हाल चाल खैरियत लिया आपने?
बहुत बहुत अच्छी बात शिवपाल जी ने कहा कि भाई हम, उन्होंने अपने सुझाव में रखा भाई हम सब लोग मिलकर के नेता अखिलेश जी को माने हैं तो सब लोग मेहनत करके इनको मुख्यमंत्री बना करके तभी हम लोग चैन से बैठे।
तो आपने और, और कुछ बात नहीं हुई? अभी बता रहे थोड़ी देर पहले कि कोई कुछ और भी बात हुई थी।
बात तो बहुत हुई है, उसको क्या बताया जाए, बस इतना समझ लीजिए कि आ, जो वहाँ हम लोगों ने कुछ और साथी थे, सुझाव जो आए हैं उसमें उनके सुझाव पर सभी लोग सहमत हुए कि प्रदेश में कांग्रेस बेशक प्रियंका जी मेहनत कर रही है लेकिन धरातल पे संगठन नहीं है। बहुजन समाज पार्टी को जनता नोटिस में नहीं ले पा रही है और यहां तक कुछ लोगों ने कहा कि कैंडिडेट नहीं मिल पा रहे हैं और कांग्रेस को महंगाई से, भ्रष्टाचार से प्रदेश की जनता बदलाव चाहती है।
अखिलेश यादव चुनाव लड़ने जा रहे हैं, आप लोगों ने ये बात सहमति बन गई आपस में सारे नेताओं के बीच में?
उनकी पार्टी ने तय कर लिया है चुनाव लड़ाने का। जब उनके फेस का चुनाव होगा तो उनकी सूची भी जारी हो जाएगी।
कहाँ से लड़ेंगे वैसे कुछ आइडिया है?
अब हम नहीं बता सकते ना, <laughs> सूची में नाम आएगा। <laughs>
अखिलेश यादव यानी चुनाव लड़ना तय है, पक्का हो गया।
बिल्कुल लड़ेंगे, काहे नहीं लड़ेंगे? नेता चुनाव नहीं लड़ेगा तो कौन लड़ेगा?
नहीं, सांसद है ना, तो इसलिए जो है
कोई इसे क्या है? <laughs>
नहीं, सांसद है तो उनको सीट छोड़नी पड़ेगी ना, इसलिए तो अगर
तो जीतने के बाद में छोड़नी पड़ेगी, पहले छोड़नी पड़ेगी है?
बहुत सारे जो है वो उथल पुथल कल से राजनीतिक गलियारों में देखी जा रही है। स्वामी प्रसाद मौर्य अपने विधायकों के साथ, कुछ विधायकों के साथ सपा में शामिल होने की अटकलें लगाई, इमरान मसूद आ रहे हैं और आपका भी जो गठबंधन है उसका भी एक विधायक आज भाजपा में चला गया। इसको किस तरह से देख रहे हैं पूरी राजनीति को? क्या और लोग अभी भारतीय जनता पार्टी के आपके खेमे में आने वाले हैं?
डेढ़ दर्जन मंत्री, डेढ़ दर्जन मंत्री चौदह से बीस तारीख तक सब ज्वाइन कर लेंगे समाजवादी पार्टी। चौदह को बड़ा खेल होगा, फिर बीस को बड़ा खेल होगा और भारतीय जनता पार्टी में इतनी भगदड़ होगी कि वो रोक नहीं पाएंगे।
बैठक तो रोकने के लिए ही चल रही है लगातार।
दरिया के पानी को बांध बांध कर कब तक रोकोगे? वो टूट करके निकल जाएगा, बांध खत्म हो जाएगा। अब बीजेपी जैसे नहीं होता है कि जब बंधे के ऊपर पानी गिरने लगता है बंधे से, तो लोग कहते हैं बंधा टूट जाएगा। तो ये जो जिनको जिम्मेदारी दी गई है, इनकी तो हैसियत इतना है कि स्टूल पर बैठो, भाजपा वाले सोफा पर, स्टूल पर। दूसरे को जिम्मेदारी दी गई कि भाजपा वाले सोफा बैठो, तुम फाइबर की कुर्सी पर। पिछड़ों का हिस्सा लूटा जाए तो आंख बंद कर लेना, बोलना मत, कान बंद कर किए रहना, ऐसे लोगों को दी गई है ना। तो जो बात,
तो कुछ नाम भी बता दीजिए कौन कौन और आ रहा है।
अरे हमसे ज्यादा बेहतर आप जानते हैं। <laughs> चौदह तारीख को नाम आपके टीवी पर आएगा टनाटन।
तो ये थे Om Prakash Rajbhar, सुभाषपा के नेता हैं और साथ ही साथ अखिलेश यादव से अभी मुलाकात करके आए हैं। इनका कहना है भारतीय जनता पार्टी के डेढ़ दर्जन मंत्री और तमाम विधायक समाजवादी पार्टी में शामिल होने जा रहे हैं और ये चौदह और बीस तारीख के बीच में दिखाई पड़ेगा। पहली जो लोगों के शामिल होने की सूची है वो चौदह को होगी और उसके बाद बीस को होगी, यानी कि, अ, बड़ी संख्या में लोग समाजवादी पार्टी ज्वाइन करने जा रहे हैं, ऐसा Om Prakash Rajbhar का दावा है। अब ये दावा किस हद तक सही साबित होता है ये आने वाला वक्त बताएगा। कैमरामैन जितेंद्र वर्मा के साथ सीमाब नकवी, Bharat Samachar, लखनऊ।